नमस्कार, welcome to my channel. So आज अपन बनाएंगे Aloo Gobi Matar की सूखी सब्जी। आइए बनाते हैं। इसके लिए हम एक कढ़ाई रख देंगे गैस पे और थोड़ा सा हम ऑयल लेंगे, तकरीबन 2 टेबलस्पून। और पहले हम आलू और गोभी को फ्राई कर लेंगे, क्योंकि फ्राई करने से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और टेस्ट बढ़ जाता है फ्राई करने से। सो पहले हम फ्राई कर लेंगे। उसके लिए हमें चाहिए, ये मैंने 2 बड़े साइज का आलू कट कर लिया है क्यूब्स में और एक छोटा फ्लावर लिया है, इसको इस तरह से मैंने कट कर लिया है। और हाफ कप मटर एंड दो मीडियम साइज का टमाटर, एक बड़ा साइज का प्याज बारीक चॉप कर लिया है और बाकी के सारे बेसिक मसाले। सो आइए बनाते हैं। इसमें हम थोड़ा सा हल्दी डालेंगे, बहुत थोड़ा सा, ताकि इसमें कलर इसका आ जाए गोभी में, और थोड़ा सा नमक। गोभी हो गई है अपनी, अच्छी फ्राई हो गई है। अब इसको हम निकाल लेंगे। अब इसके अंदर हम आलू डाल देंगे और आलू को भी थोड़ा फ्राई कर लेंगे। आलू में भी हम थोड़ी सी हल्दी, बहुत थोड़ी सी, 1 पिंच और 2 पिंच सॉल्ट, बस।
और इसको अब थोड़ा सा इसको भी फ्राई कर लेंगे। जरा सा हल्दी और नमक डालने से ना बिल्कुल भी फीका नहीं लगता, नहीं तो आलू भी फीका लगता है और कई बार गोभी भी अपनी फीकी लगती है ना, तो इस तरीके से फ्लेवर। आलू अपना फ्राई हो गया है और मैंने फ्लेम बिल्कुल स्लो कर दिया है और अब आलू को भी गोभी के साथ ही निकाल लेंगे। और अब हम इसमें, क्योंकि थोड़ा इसमें तेल है, थोड़ा सा 2 टेबलस्पून और इसमें तेल डालेंगे और साथ में डालेंगे जीरा,
Okay.
1 tablespoon जीरा। जीरा अपना लाल हो गया। अब इसमें डालेंगे प्याज। इसको ज़्यादा नहीं अपने को लाल करना है, हल्का सा फ्राई करना है, बिल्कुल हल्का सा फ्राई करके। और साथ में इसमें मैंने 2 हरी मिर्चें ली है, जिसको 2-2 पीस में मैंने ऐसे कट कर लिया है, ये भी डाल देंगे। हल्का सा फ्राई हो जाए।
Start.
देखिए प्याज अपना बिल्कुल अच्छा ट्रांसपेरेंट हो गया है। अब साथ में हम इसके डालेंगे ½ टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। हल्का सा इसको भून लेंगे, इसका कच्चापन निकलने तक। उसके बाद हम इसमें 2 जो मैंने छोटे टमाटर काटे थे वो डाल देंगे। और इसको ज़्यादा हमें गलाना नहीं है क्योंकि सब्जी के साथ गलेगा ये। तो अब इसमें हम नमक डालेंगे, क्योंकि हमने पहले नमक गोभी और आलू में थोड़े थोड़े डाले हैं, इसलिए हम इसमें सिर्फ 1 टेबल स्पून नमक डालेंगे। और इसको भूनते हुए साथ में मटर भी डाल देंगे।
वाह, क्या कलरफुल सब्जी दिख रही है, देखिए, अमेजिंग ना, कितना कलरफुल है। ये देखिए, बहुत टेस्टी सब्जी बनती है, आप बना के एक बार खाना, बहुत टेस्टी बनती है सब्जी। आप पराठे के साथ खाओ, दाल चावल के साथ खाओ, टिफिन में भी दे दो, आप बच्चों के टिफिन में दे सकते हो, बड़े भी अपने टिफिन में लेके जा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। ये हो गया। अब इसमें हम बेसिक मसाले डालेंगे। पहले हम डालेंगे हाफ टेबल स्पून हल्दी, 1.5 टेबल स्पून धनिया पाउडर, 1 टेबल स्पून गरम मसाला, 1 टेबल स्पून लाल मिर्ची पाउडर। इसी के साथ मसालों को भूनेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पे। ये देखिए, अपना मसाला भी भून रहा है और साथ में मटर भी गल रहा है। और अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, बिल्कुल थोड़ा सा, बस बस इतनी ही पानी डालेगी, इससे ज़्यादा पानी नहीं डालेगी पूरी सब्जी में, और सब्जी अपनी पक जाएगी। बस। सो देखिए, अपना मसाला ऐसा हो गया है मटर के साथ। और अब इसमें हम आलू गोभी ऐड कर देंगे जो हमने फ्राई करके रखा था। और इसको अच्छी तरीके से मीडियम टू लो फ्लेम पे मिक्स कर देंगे। और इसको पकने में 20 मिनट लगेंगे टोटल। सो इसको ढक देते हैं। एक बार सब्जी को चला देते हैं और देखते हैं क्या है। अरे वाह, सब्जी तो अच्छी बन रही है। देखो आप, ये सब इसमें अपने आप सब घुलता जा रहा है और अच्छी बन रही है सब्जी। आइए देखते हैं आलू गोभी की सब्जी। अपनी आलू गोभी तो बिल्कुल बढ़िया बन गई है, बिल्कुल अच्छा बन गया है। अब इसमें हम थोड़ा सा धनिया डालेंगे, हरा धनिया।
ये रही अपनी सब्जी, ये देखिए बिल्कुल सूखा भी नहीं है, हल्का जूसी जूसी सा। और बनाइए, खाइए और कमेंट करके बताइए कि आपको कैसी लगी आलू गोभी की सब्जी। ये रही हमारी सब्जी, बनाइए, खाइए और बताइए कि कैसा है कमेंट करके। Please like, subscribe, comment and share. नमस्कार।